सेयंस आज की ये special video sweatshirts versus turtle necks पे होने वाली है। बहुत ही इजी लैंग्वेज में बहुत डिटेल्ड कंपैरिजन आज हम करेंगे इन दोनों के बीच। ट्रस्ट मी इस वीडियो के बाद आपको sweatshirts और टर्टल नेक्स पे कोई और वीडियो कभी देखने की ज़रूरत नहीं है। और वीडियो के बिल्कुल एंड की बोनस टिप्स में मैं आपको sweatshirts और टर्टल नेक्स में एक एक यूनिवर्सल कलर सजेस्ट कर दूँगा, जो सबसे ज़्यादा क्लासी भी लगता है और उसमें आपकी सारी आउटफिट्स मैच हो जाएँगी। सेकंड बोनस टिप में मैं आपको sweatshirt और turtleneck की एक एक सबसे तगड़ी आउटफिट सजेस्ट कर दूँगा। और फाइनली थर्ड बोनस टिप के लिए मेरा ओपिनियन की दोनों में से मेरे को कौन सा ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये कमाल की वीडियो पूरी एंड तक ज़रूर देखना और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना यार। तो सबसे पहले हम sweatshirts की बात करते हैं डिटेल में। sweatshirt एक तरीके से देखा जाए तो हुडी का एक कजन भाई होता है। बस फ़र्क यह है कि इसमें हुडी की तरह इनबिल्ट कैप नहीं होती इसमें अटैच्ड और ये जनरली राउंड नेक में अवेलेबल होता है। इसकी एक बहुत ही कमाल की बात यह है कि ये काफ़ी कूल फ़ैशन ट्रेंड है और ये बहुत ही इजी है style करने में हुडीज से भी ज़्यादा। टिप सेकंड अब वैसे तो ये काफ़ी सारे different materials shape sizes and colours में अवेलेबल है, पर अगर आपको वर्सिटिलिटी चाहिए तो आप बिना प्रिंट्स वाली बिल्कुल सिंपल sweatshirt ही लें, क्योंकि यार फ्रेंकली sweatshirts में अगर आप वाइब्रेंट कलर्स पहनेंगे तो ऐसा लगेगा कि आपने दादी का बुना हुआ स्वेटर पहना हुआ है। टिप थर्ड आजकल ओवर साइज़ sweatshirts का काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है। आपको अगर ठीक लगे तो आप वो भी ले सकते हैं, उसके साथ आप बिल्कुल फिट वाली जीन्स पेयर करना, ताकि दोनों के दोनों बैलेंस हो जाएँ। पर मेरे से पर्सनली पूछोगे तो मैं आपको हमेशा वेल फिटेड वाली ही रिकमेंड करूँगा। आप sweatshirt के करेक्ट फिट के लिए जब आप अपने आर्म्स उठाएँ तो आपका एक्स्ट्रा फैब्रिक लटकता हुआ नहीं होना चाहिए आर्म्स के नीचे से। आपके और sweatshirt के शोल्डर्स बिल्कुल वेल अलाइंड होने चाहिए और sweatshirt की लेंथ बेसिकली इतनी होनी चाहिए कि अगर आप हाथ उठाएँ तो वो बिल्कुल ऊपर तक नहीं चढ़े। टिप फोर्थ, जब हम sweatshirt की लेयरिंग और पेयरिंग की बात करते हैं तो sweatshirt सबसे इजीएस्ट क्लोथिंग पीस है पेयर करने के लिए। इसे आप इंडिविजुअली भी style कर सकते हैं और ये डेफिनेटली जैकेट्स और ब्लेजर्स के साथ भी बहुत ही ज़्यादा एफर्टलेसली पेयर होती है। मतलब एक तरीके से ये मोटी टी शर्ट की तरह ही लगती है। तो मतलब अगर आप एक अच्छे कलर का sweatshirt लेते हैं तो वो आपके मल्टीपल जगह पे काम आ सकता है। और वो एक स्टैंडर्ड कलर में आपको बोनस टिप में ज़रूर बताऊँगा तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। टिप फिफ्थ, अगर हम टाइप्स ऑफ़ स्टाइल्स की बात करें sweatshirt में तो ये मेनली दो टाइप्स की अवेलेबल होती है। फ़र्स्ट टाइप है simple cotton type sweatshirts, वहीं सेकंड है केबल नेटेड टाइप sweatshirts. इन दोनों में से आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। मैं पर्सनली सिंपल कॉटन वाली प्रेफर करता हूँ। तो क्विकली अगर मैं आपको sweatshirt की एक सिंपल समरी दूँ तो sweatshirt बेसिकली एक बहुत ही simple winter fashion clothing piece है, जो कि बहुत ही ज़्यादा एफर्टलेस है style करने में, पर अगर सही तरीके से पहना जाए तो काफ़ी कूल भी लगता है। अब हम टर्टल नेक्स की बात करें तो यार turtleneck आपको एक काफ़ी सोफेस्टिकेटेड एक रिच मैन लुक देता है अगर आप इसको पहनते हैं। ये बेसिकली एक काफ़ी ओल्ड फ़ैशन ट्रेंड है जो वापस से रिवाइव हुआ है। टिप सेकंड, अगर आप स्किनी बंदे हो तो turtleneck आप पे बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये बहुत ही क्लियरली आपके नेक को और।
और ज्यादा बिगर दिखाएगा और एक स्ट्रक्चर ऐड करेगा आपकी जॉलाइन पे। तो स्किनी बंदे तो आंख बंद करके इसको ले लो। वहीं अगर हम बात करें काफी मोटे बंदों की तो आपके बॉडी टाइप पे ये इतना अच्छा नहीं लगता देखने में, पर अगर आप इसको फिर भी पहनना चाहते हैं तो मेरा ये सजेशन है कि आप इसको अकेले नहीं पहने, किसी चीज के अंदर लेयर करके पहने। टिप थर्ड, अगर हम TURTLE NECK के फिट की बात करें जो कि सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है इधर, तो सबसे पहले ये बॉडी हगिंग होना चाहिए, इसमें कोई लूज फैब्रिक नहीं छूटना चाहिए। इसके नेक एरिया की बात करें तो ये दो टाइप के अवेलेबल होते हैं, लॉन्ग नेक लेंथ वाले और एक मीडियम नेक लेंथ वाले। आप बेसिकली अपने चॉइस के हिसाब से कोई भी नेक लेंथ प्रेफर कर सकते हैं, बस वो क्लीनली फोल्डेड होना चाहिए, अनटाइडी तो बिल्कुल नहीं दिखना चाहिए। और एक आप उसको ऊपर खींच के फेस मास्क मत बनाना, अच्छा नहीं लगता वो। नेक के बारे में आप एक और एक्स्ट्रा पॉइंट नोट करना इधर, आपके TURTLE NECK का जो नेक है वो आपके गले के बिल्कुल क्लोज्ड कॉन्टेक्ट में होना चाहिए, लूज नहीं होना चाहिए। ये वाले टाइप के TURTLE NECK सबसे ज्यादा वर्सेटाइल माने जाते हैं। लूज गले वाले TURTLE NECK कैजुअल फैशन में आते हैं, उनको आप कैजुअल जगह पे ही पहन सकते हो केवल। टिप फोर्थ, अगर हम TURTLE NECK के स्टाइल्स की बात करें तो ये इजीली विंटर्स में आपकी जो व्हाइट ड्रेस शर्ट है उसका एक परफेक्ट रिप्लेसमेंट है जो आपको और ज्यादा क्लासी दिखाता है। इनको आप अगेन इंडिविजुअली और लेयर करके पहन सकते हैं कैसे भी तरीके से। टिप फिफ्थ, इनमें अगर हम कलर्स की बात करें तो आप इनमें बिल्कुल म्यूटेड कलर्स जो कि डल साइड ऑफ कलर्स में आते हैं वो कलर्स ही ऑप्ट करना, क्योंकि वैसे भी TURTLE नेक्स में अपने आप में काफी पर्सनैलिटी होती है। आप ब्राइट कलर से कुछ ज्यादा ही पॉप कर दोगे इनको। तो मैं शॉर्ट में अगर आपको TURTLE NECK की समरी समझाऊं तो ये एक काफी एलिगेंट लुकिंग अपर वेयर है जो आपको एक नॉर्मल क्राउड से हटके बिल्कुल लीस्ट एफर्ट्स में काफी अच्छा लुक देता है। ये अगर ढंग से पुल ऑफ करा जाए तो आपकी आउटफिट को प्योर गोल्ड बना सकता है। फाइनली वीडियो के बिल्कुल एंड की बोनस टिप्स में पहली बोनस टिप के हिसाब से मैं SWEATSHIRTS के लिए तो आपको सजेस्ट करूंगा grey colour. Grey colour specially sweatshirt में बहुत ज्यादा मस्त लगता है। ये बेसिकली ब्लैक और व्हाइट का एक मिडिल ग्राउंड होता है, तो ये हर कपड़े के साथ सूट होता है, इसलिए आप आंख बंद करके ये ले सकते हैं। वहीं अगर हम TURTLE नेक्स की बात करें तो मैं TURTLE नेक्स में आपको मरून कलर सजेस्ट करूंगा। मरून कलर काफी रिच लुकिंग कलर लगता है TURTLE नेक्स में मेरे अकॉर्डिंग। अगर आपको मरून कलर इतना अच्छा नहीं लगता तो आप ब्लैक कलर भी प्रेफर कर सकते हैं। सेकंड बोनस टिप के हिसाब से दोनों ही क्लोथिंग पीस की एक एक आउटफिट आपकी स्क्रीन पे है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फाइनली थर्ड बोनस टिप में मेरा डिसीजन कि मेरे को दोनों में से कौन सा ज्यादा अच्छा लगता है, तो मैं बोलूंगा कि यार मेरे को TURTLE NECK ज्यादा सही लगता है। ये डिसीजन काफी टफ था यार सही में मेरे लिए, पर सही बात तो यह है कि TURTLE NECK यार एक अलग ही लेवल का क्लोथिंग पीस है। आप अपना फेवरेट क्लोथिंग पीस मेरे को जरूर बताना कमेंट्स में, और नेक्स्ट वर्सेस सीरीज का टॉपिक भी सजेस्ट करना, और चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब करो यार ऐसा ऑसम कंटेंट हमेशा देखने के लिए।